सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार, मेरा प्यार भरा सत श्री अकाल। दिल्ली में अब एक साल हो गया हमारी सरकार को। इस एक साल में खूब काम किया। दिल्ली में बिजली के रेट आधे कर दिए। जब सरकार बनी थी ना, लोग बिजली के बिलों से बहुत दुखी थे। बिजली के रेट आधे कर दिए हम लोगों ने। जब हमारी सरकार बनी थी, लोगों के तीन तीन लाख के, चार चार लाख के पानी के बिल पेंडिंग पड़े हुए थे पुराने। हमने पूरे दिल्ली के सारे पानी के बिल माफ़ कर दिए। एक गरीब आदमी जब अस्पताल जाया करता था, उसके इलाज में हजारों रुपए खर्च हो जाते थे। हमने दिल्ली के सारे सरकारी अस्पतालों में सारी दवाइयाँ मुफ्त कर दी, सारे टेस्ट मुफ्त कर दिए। अभी एक हज़ार सरकारी डिस्पेंसरियाँ खोल रहे हैं दिल्ली के अंदर। पिछले एक साल में सौ नई डिस्पेंसरी खोल दी और अगले नौ महीने के अंदर नौ सौ डिस्पेंसरी और खुलने वाली हैं। एक हज़ार नई डिस्पेंसरी खोल रहे हैं। नए सरकारी स्कूल बन रहे हैं, कई पुल बन रहे हैं। तो लोगों को बड़ा आश्चर्य हो रहा है। बीजेपी कांग्रेस वाले कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी वालों के पास पैसा कहाँ से आ रहा है, इतने काम किए जा रहे हैं, इतने काम किए जा रहे हैं। मैं बताता हूँ पैसा कहाँ से आ रहा है। दिल्ली में अब ईमानदार सरकार है। हर काम के अंदर हम पैसा बचा रहे हैं, हर काम के अंदर पैसा बचा रहे हैं। जैसे पीतमपुरा के पास एक फ्लाईओवर बना, एक पुल बना, सवा तीन सौ करोड़ रुपए का बनना था, हमने दो सौ करोड़ में बना दिया। सवा सौ करोड़ रुपए बचा लिए एक पुल के अंदर। मंगोलपुरी में एक आईटीआई बना, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, चौबीस करोड़ का बनना था, हमने सोलह करोड़ में बना दिया। ये जो डिस्पेंसरी बन रही है ना इतनी सारी, पहले पाँच करोड़ रुपए की एक डिस्पेंसरी बना करती थी, हम बीस लाख रुपए की एक डिस्पेंसरी बना रहे हैं। ईमानदार सरकार है ना, हर काम के अंदर पैसा बचा रहे हैं, हर काम के अंदर पैसा बचा रहे हैं। यहाँ से पैसा आ रहा है, इसीलिए इतने सारे काम दिल्ली के अंदर हो रहे हैं। अब आप सोचो, पिछले दस साल से बादलों की सरकार है punjab के अंदर। आपको याद आता है कोई अच्छा काम उन्होंने किया? अच्छा काम तो छोड़ो, उन्होंने punjab का बेड़ा गर्क करके छोड़ दिया। सारे punjab को नशे के अंदर झोंक दिया। इतना भ्रष्टाचार है, इतना करप्शन है, किसान तंग हैं, व्यापारी तंग हैं, स्टूडेंट्स तंग हैं, युवा तंग हैं, बेरोजगारी है, नशा है, चारों तरफ उन्होंने दूसरा कैप्टन अमरिंदर हैं, उनकी आपने पाँच साल सरकार देखी थी, उन्होंने काम किया, आपने देखा। एक साल के अंदर आम आदमी पार्टी ने इतना सारा काम कर दिया। तो अब अपने को punjab के अंदर भी आम आदमी पार्टी लेके आनी है। दिल्ली वालों ने सत्तर में से सड़सठ सीट दी थी, punjab के अंदर 117 में से 117 सीट लानी है, एक भी सीट नहीं छोड़नी अपने को। सबको सबको मिलके ये चुनाव लड़ना है। ये चुनाव मेरा चुनाव नहीं है, केजरीवाल को क्या लेना देना है, ये चुनाव आपका चुनाव है, आपके भविष्य के बारे में, punjab के भविष्य के बारे में। चुनाव आपको लड़ना पड़ेगा, आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको पैसा लगाना पड़ेगा, आपको घर घर जाना पड़ेगा। हमारे पास चुनाव लड़ने के लिए पैसा नहीं है, हम तो बिल्कुल फक्कड़ आदमी हैं, कंगाल आदमी हैं। आपको घर घर जाके लोगों से वोट मांगने पड़ेंगे अगर हम सबको मिलके नया punjab बनाना है तो।